प्रधानमंत्री यशस्वी छात्रवृत्ति योजना की तैयारी कर रहे कक्षा नौ के सभी विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज हम देखेंगे आपके विज्ञान का अंतिम पार्ट, यानी कि ग्यारहवां पार्ट आपके आज अंतिम हो जाएगा। पूरा जो सिलेबस है विज्ञान का आज कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद कल से हम सामाजिक विज्ञान पढ़ेंगे और उसके बाद मैथ और उसके बाद बचा हुआ जो जीके वगैरह का सिलेबस है उसको हम कवर करेंगे। अगर कोई नया विद्यार्थी है तो उसको बता दें कि डेली हम आपके लिए वीडियो लाते हैं शाम के पाँच बजे, तो आप डेली का वीडियो पाँच बजे के बाद कभी भी देख सकते हो। और आपने अगर बचे हुए जो इससे पहले के पार्ट हैं वो नहीं देखे हैं तो आप Playlist में जाना, वहाँ पर सभी पार्ट्स सीक्वेंस में मिल जाएंगे, पार्ट वन पार्ट टू इस तरीके से। और अगर नहीं मिले या फिर आपको Playlist वगैरह देखना नहीं आता है तो भी कमेंट कर देना, मैं आपको वहाँ पर लिंक दे दूँगा जिससे फिर आपको वो मिल जाएगी। तो चलिए आज के क्या क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, बचा हुआ आज का जो पोर्शन है हमारा साइंस के लिए उसको फिनिश कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन आपके लिए, निम्नलिखित में से सौर मंडल कौन सौर मंडल परिवार से संबंधित नहीं है? आपने ये क्वेश्चन जरूर पढ़ा होगा कि बताओ सौर मंडल या सौर परिवार का सदस्य इनमें से कौन नहीं है। तो ग्रह, उल्कापिंड, धूमकेतु ये सभी सौर परिवार के सदस्य हैं, लेकिन जो आकाशगंगा है ये सौर परिवार का सदस्य नहीं है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? आकाशगंगा। अगला क्वेश्चन आपके लिए है कि हेली धूमकेतु प्रत्येक वर्ष में देखा जाता है। इस पार्ट के और इससे पहले वाला जो पार्ट था ना दसवां, उसके क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक भी क्वेश्चन आपको छोड़ना नहीं है इनका, है ना, क्योंकि जो फैक्ट वाले जो क्वेश्चन है वो यही है, ये जीके टाइप के भी क्वेश्चन है तो आपको ये वहाँ पर भी काम आएंगे। चलिए ये क्वेश्चन देखते हैं। तो स्टार वगैरह मैं नहीं लगाऊंगा अब क्योंकि सभी इंपॉर्टेंट ही हैं इसके। तो दूसरा क्वेश्चन है, हेली धूमकेतु प्रत्येक बा, के बाद देखा जाता है, मतलब कितने सालों के बाद या कितने महीनों के बाद हेली धूमकेतु देखा जाता है, ये तो आपके एग्जाम वगैरह में भी आया होगा। तो कई सारे बच्चे ये क्वेश्चन आते हुए भी गलत करके आएंगे। कैसे? जैसे वो ये क्वेश्चन को पढ़ेंगे तो वो थोड़ा सा उतावले हो जाएंगे और जल्दी से ए ऑप्शन पर किया जाएंगे, लेकिन पीछे लिखा हुआ है महीना, जबकि ये कितने सालों के बाद देखा जाता है, छत्तीस सॉरी छिहत्तर सालों के बाद में ये देखा जाता है। तो राइट आंसर अपना क्या होगा, बी ऑप्शन होगा। तो आप जल्दबाजी ना करें, तो ज़रूर याद रखें छिहत्तर सालों में एक बार हेली धूमकेतु देखा जाता है। अरसा मेजर या उर्सा मेजर जो है एक तारा है, बताओ ये कैसा है, मतलब ये तारा है, तारामंडल है या दूरबीन से देखा जाने वाला है या फिर उपग्रह है। उर्सा मेजर क्या है, आपने देखा होगा ना क्लास टेन क्लास एट्थ में। तो ये एक तारामंडल है। तारामंडल क्या होता है, तारों का समूह है, मतलब तारों का एक झुंड है। कौन, अरसा मेजर या उर्सा मेजर, तारामंडल है वो। किस ग्रह के उपग्रहों की संख्या सबसे ज़्यादा है? अब आपको पता है कि आठ ग्रह हैं, तो इन आठ ग्रहों में सबसे ज़्यादा उपग्रह किस ग्रह के हैं? आपको पता है हमारी जो पृथ्वी है उसके कितने उपग्रह हैं, उसके उपग्रह हैं एक, उसका नाम क्या है, चंद्रमा। तो ऐसे ही जो एक उपग्रह का नाम आप मतलब ग्रह का नाम आपको बताना है जिसके उपग्रह सबसे ज़्यादा हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा शनि। जो शनि है उसके उपग्रह सबसे ज़्यादा हैं। किसके हैं? शनि के उपग्रह सबसे ज़्यादा हैं। आगे बढ़ते हैं पांचवा क्वेश्चन, खगोलीय दूरियां मापने के लिए किस इकाई का प्रयोग किया जाता है? जैसे मैं आज धरती पर जो हम डिस्टेंस मापते हैं वो किलोमीटर में मापते हैं, लेकिन जो खगोलीय दूरियां हैं, खगोलीय का मतलब जो आसमान में दूरियां हैं, एक तारे से बीच के, एक तारे से दूसरे तारे के बीच की दूरियां मापनी है, या फिर सूर्य से पृथ्वी के बीच की दूरी मापनी है, तो इनके बीच की दूरियां किस में मापते हैं? तो राइट आंसर क्या होगा? प्रकाश वर्ष में मापते हैं। किस में मापते हैं? प्रकाश वर्ष में। चलिए आगे बढ़ते हैं। पहचानने योग्य आकार बनाने वाले तारों को क्या कहा जाता है? मतलब वो जैसे तारे तो कई सारे हैं आसमान में, है ना, चारों तारों का झुंड तो मतलब कई सारा है, लेकिन उनको हम नहीं जानते। लेकिन कई तारे ऐसे होते हैं जो फिक्स हैं, फिक्स पैटर्न में होते हैं, जैसे सात तारों का समूह क्वेश्चन मार्क की तरह हो गया, और भी कई सारे पैटर्न हैं वहाँ पर। तो इनको क्या बोला जाता है, इनको क्या बोलते हैं हम? इनको बोलते हैं तारामंडल, यानी कि तारों का समूह। क्या बोलते हैं इनको? तारामंडल। सातवां क्वेश्चन है कि कौन सा तारा पृथ्वी के सबसे नज़दीक है। अब देखो कितने कितने मतलब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये सभी। तो कौन सा तारा है जो पृथ्वी के सबसे नज़दीक है? तो कई सारे बार क्या जाएंगे, ध्रुव तारा। और आप भी यही सोच रहे होंगे, नहीं, सबसे जो नज़दीक तारा है वो है सूर्य। कौन सा है दोस्तों? सूर्य पृथ्वी के सबसे नज़दीक तारा है। अत्यधिक अंडाकार कक्षा में सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले खगोलीय पिंडों के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर अपना हो जाएगा धूमकेतु। आपको बताएं जो धूमकेतु होते हैं वो क्या करते हैं, सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। ये धूमकेतु क्या है? धूमकेतु वही ग्रहों के जो टुकड़े हैं एक तरीके से, ये ग्रहों के टूटे हुए भाग हैं। भाई ग्रह तो एक तरीके से पूर्ण आकार लिया हुआ है, लेकिन ये जो धूमकेतु है ना छोटे छोटे टुकड़े हैं। तो ये जो धूमकेतु हैं ये भी सूर्य के चारों ओर क्या लगाते हैं, चक्कर लगाते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन है, मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच में कौन सी छोटी वस्तुएं पाई जाती हैं? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्षुद्र ग्रह। कौन से ग्रह हो जाएंगे? क्षुद्र ग्रह हो जाएंगे। ये इधर से जैसे अपने इधर से बुध और फिर शुक्र, फिर अपना पृथ्वी और फिर इधर अपना क्या जाएगा, फिर अपना मंगल, और उसके बाद में आता है फिर इधर से यहाँ पर इस बीच में यहाँ पर क्या पाए जाते हैं, क्षुद्र ग्रह। फिर उधर बृहस्पति वगैरह, फिर आ, अपना शनि, इस तरीके से वो ग्रह चलेंगे। तो इन चारों ग्रहों के बीच में कौन से ग्रह पाए जाते हैं? इन चारों ग्रहों और पीछे के उधर के चारों ग्रहों ग्रहों के बीच में क्षुद्र ग्रह पाए जाते हैं। तो आपको तो याद रखना है मंगल और बृहस्पति के बीच में। किस ग्रह को सुबह का तारा या शाम का तारा कहा जाता है? अब देखो कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मतलब ये, या आपने जीके में इनमें भी पढ़े होंगे, अगर आपने कभी जीके की किताब उठाई होगी तो उसमें आपने पढ़ा होगा। तो बताओ सुबह का तारा या भोर का तारा या शाम का तारा किसे कहते हैं? शुक्र ग्रह को कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, हमारी आकाश गंगा को क्या कहा जाता है? जो हमारी आकाश गंगा है उसका क्या नाम दिया जाता है? तो अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा आकाश, मतलब जो हमारी, इसमें थोड़ा सा ये गलत हो गया, हमारी जो आकाश गंगा है ना उसका नाम आपसे पूछा है, तो खैर इस ये तो मिस टाइप हो गया, चलो इसको छोड़ दो। आगे बढ़ते हैं, बारहवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह नहीं है? अब वो <laughs> बताना है आपको कि इनमें से कौन सा? ये देखो मतलब कुछ ज़्यादा ही ये क्या है ना, ये इंग्लिश में थे तो इनको हिंदी में ट्रांसलेट किया गया। हिंदी में ट्रांसलेट करने से कुछ मतलब अजीब ही थोड़ा सा ट्रांसलेशन हो जाता है, है ना। तो ये ग्रेट बियर आपने नाम सुना होगा ना, ग्रेट बियर। तो ग्रेट बियर को जब इंग्लिश हिंदी में ट्रांसलेट किया तो वो हो गया महान भालू। तो ग्रेट बियर आपने नाम सुना होगा, तो ये एक ग्रह नहीं है, बाकी बृहस्पति, शनि, बुध ये सभी क्या हैं, ग्रह हैं। आगे बढ़ते हैं, ओरायन क्या है? अब ओरायन आपने नाम सुना होगा, तो ओरायन क्या है? तारामंडल हैं, तारा हैं, उपग्रह हैं, ग्रह हैं, क्या है? आपको आठ ग्रह के नाम तो पता होगा। तो ये ग्रह के ग्रह से तो गया, मतलब ये ग्रह तो है ही नहीं, तो फिर ये क्या है? तो राइट आंसर अपना हो जाएगा एक तारामंडल है, यानी कि ये भी क्या है, एक तारों का समूह है। टूटते तारे कहलाते हैं, जो टूटते तारे आपने देखा होगा ना, तो वो क्या कहलाते हैं? टूटते तारों को हम क्या कहते हैं? टूटते तारों को हम बोलते हैं उल्काएं। क्या बोलते हैं? उल्काएं। तो टूटते तारों को उल्काएं कहते हैं। सूर्य से सबसे दूर वाला ग्रह कौन सा है? सूर्य से सबसे दूर ग्रह कौन सा है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर अपना हो जाएगा नेपच्यून। कौन सा हो जाएगा? नेपच्यून जो है सबसे दूर वाला ग्रह है सूर्य से। अगला है, यदि मैं तेरह साल का हूँ तो मैं सूर्य के चारों ओर बार घूम चुका हूँ। मतलब कितने साल, मतलब एक लड़का है जो कह रहा है कि अगर मान लो मैं तेरह साल का हूँ तो मैं सूर्य के कितने, मतलब कितने चक्कर लगा चुका हूँ वो आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा तेरह चक्कर। कितने चक्कर? तेरह चक्कर। अब तेरह चक्कर का मतलब क्या हो चुका है, मतलब ये पृथ्वी की बात कर रहा है, मतलब आ, इसको देखो, इसका इसके पीछे का लॉजिक समझो भाई। पृथ्वी एक साल में क्या लगाती है? सूर्य के एक चक्कर लगाती है। अब अब जो हम सभी लोग हैं, ये भी तो हम भी तो पृथ्वी में ही हैं, तो पृथ्वी चक्कर लगाने का मतलब क्या है, हम ही चक्कर लगा रहे हैं भाई, पृथ्वी घूम रही है तो हम भी तो घूम रहे हैं ना। तो इसीलिए ये थोड़ा सा लॉजिक घुमा कर क्वेश्चन पूछ लिया कि भाई मैं तेरह साल का हूँ, इसका मतलब पृथ्वी तेरह साल तेरह तेरह बार चक्कर लगा चुकी है पृथ्वी के, तो ऐसे ये पूछ रहा है। सत्रहवां क्वेश्चन है, सबसे कम घनत्व वाला ग्रह है, सबसे कम घनत्व कौन से ग्रह का है? तो राइट आंसर हो जाएगा शनि का। घनत्व का मतलब है एक तरीके से कितना मतलब अंदर से मजबूत वाला बात, कोई जैसे होता है ना, कोई जैसे कई सारे जैसे लेदर की गेंद अंदर से कितनी मजबूत होती है तो उसका घनत्व ज़्यादा हो गया। अब जैसे मान लो प्लास्टिक की नहीं, प्लास्टिक नहीं, वो आती है ना एक वो वो पीछे वो एक स्माइल वाला पिलर सी आती है, तो वो कितनी मतलब वो बिल्कुल हल्की होती हैं, तो वो उसका घनत्व सबसे कम हो जाएगा। तो वैसे ही ये जो शनि है ना, इसका घनत्व सबसे कम है। अठारहवां क्वेश्चन देखो, लंबी पूंछ के साथ एक चमकदार सिर के आ, सिरे के जैसे रूप में दिखाई देता है, जैसे जैसे ये सूर्य के निकट आती है उसकी पूंछ का आकार बढ़ता रहता है। तो बताओ ये किसकी बात कर रहा है? तो राइट आंसर हो जाएगा धूमकेतु की। किसकी बात कर रहा है कि धूमकेतु जो होता है वो लंबी पूंछ के साथ एक चमकदार सिर के रूप में दिखाई देता है, जैसे जैसे ये सूर्य के निकट में आता है इसकी पूंछ का आकार बढ़ता जाता है। तो किसकी ये बात कर रहा है? धूमकेतु की।
सांप रात के आकाश में अक्सर चमकदार रोशनी की धारियाँ दिखाई देती हैं, इन्हें टूटते तारे कहा जाता है, लेकिन ये वास्तव में क्या होती हैं? अभी हमने थोड़ी देर पहले बात की थी कि ये उल्का पिंड होती हैं। क्या होती हैं? उल्का पिंड। तो अब आपसे अब फिल्मों में वगैरह में देखो और तो कई सारे जो नहीं जानने वाले हैं वो क्या कहेंगे, भाई टूटते हुए तारे हैं, लेकिन आपको क्या कहना है कि भाई ये उल्का पिंड है। पहला भारतीय उपग्रह कौन सा है भाई साहब? मतलब कह रहा हूँ ना, इसी इसके सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसमें आपको एक भी नहीं छोड़ना है। तो बताओ पहला भारतीय उपग्रह कौन सा है इनमें से? मतलब जो हमने जो आर्टिफिशियल जो अपने सैटेलाइट होते हैं होते हैं ना, जो हमने छोड़े हैं, जैसे चंद्रमा तो क्या है, एक प्राकृतिक उपग्रह है, लेकिन आ, आ, वो उस उपग्रह का नाम बताना है जो भारत ने छोड़ा है और भारत का पहला है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? आर्यभट्ट। कौन सा है दोस्तों? आर्यभट्ट हैं। ये तो बड़े बड़े एग्जामों में पूछा जाता है और आपकी किताब में से ही है, तो कितने इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाएंगे। अगर शनि को समुद्र में फेंक दिया जाए मान लेते हैं, तो बताओ वो तैरेगा, डूब जाएगा, या फिर उसी में घुल जाएगा, या फिर सारा पानी वो खुद ही सोख लेगा, बताओ क्या होगा? अगर शनि जो है ना उसको फेंक दिया जाता है समुद्र में तो वो तैरेगा। क्यों तैरेगा? अभी हमने क्या कहा, अभी हमने कहा कि उसका जो घनत्व है ना वो सबसे कम होता है, मतलब वो बड़ा तो बहुत है लेकिन उसका घनत्व यानी कि उसमें एक तरीके से वजन कुछ भी नहीं है। अभी हमने इसको समझाया भी था कि वो जो येलो कलर की जो बॉल आती है, पीले कलर की, जिसमें वो एक हंसने वाला इमोजी ऐसा बना हुआ रहता है, तो उसको अगर हम पानी में फेंकें तो वो तैरने लगती हैं। क्यों? क्योंकि उसका आकार तो काफ़ी है लेकिन उसमें वजन कुछ भी नहीं है। तो ऐसे ही शनि है, शनि भी बहुत बड़ा है लेकिन इसका वजन कुछ भी नहीं है, इसीलिए तैरेगा। अगला क्वेश्चन देखो, मंगल ग्रह का निरीक्षण करना कठिन होता है, क्यों होता है भाई? हम निरीक्षण कैसे करेंगे? निरीक्षण का मतलब हम भेजते हैं ना कई सारे रॉकेट वगैरह, अभी हमने चंद्रयान थ्री भेजा है चंद्रमा पर, तो वैसे ही जो मंगल ग्रह पर भी भेजते हैं, लेकिन वहाँ पर जो सर्वे करना, वहाँ पर वहाँ की जानकारी लेना, ये बहुत ही ज़्यादा कठिन होता है। तो ये पूछ रहे हैं कि इसके पीछे का कारण क्या है। इसके पीछे का कारण है भाई ये सूर्य की चमक से छिपा हुआ है, इसलिए इसका जो निरीक्षण करना काफ़ी ज़्यादा कठिन होता है। अब देखो एक और लॉजिक वाला क्वेश्चन आया है। देखो जो नॉर्मल वाले क्वेश्चन है ना उनको तो सभी बच्चे पढ़ रहे हैं, तो फिर आपका यहाँ पर पढ़ने का क्या मतलब है? यहाँ पर यही है कि कुछ ऐसे क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे जो कुछ ट्रिकी रहेंगे और जिनमें सभी बच्चे कन्फ्यूज हो जाएंगे, तो उन्हीं में आपको जो है अपनी बाजी मारनी है। तो अच्छे से समझ के ज़रूर देखिए एक एक क्वेश्चन को। रवि आधी रात को आकाश में शुक्र की तलाश कर रहा था। अब देखो रवि ने पढ़ लिया कि भाई देखो शुक्र को आप देख सकते हो नंगी आंखों से, है ना। तो रवि ने सोचा कि ठीक है आज मैं शुक्र को देखूंगा। तो वो आधी रात में सभी से मतलब सो गया पहले तो, फिर उसके मम्मी पापा भी सो गए सब कुछ। फिर रात में उसने कहा भाई सभी सो गए, अब चलते हैं छत पर, अब देखेंगे, वरना उसको जाने नहीं देते, है ना भाई, इतनी रात को क्या करेगा तू। तो वो चल गया भाई छत पर और क्या कर रहा है, वो शुक्र की तलाश कर रहा है कि शुक्र कहाँ पर है। तो मोहन उस पर हंस रहा है। अब क्यों हंस रहा है बताओ, मतलब वो रात को क्या कर रहा है, टीचर ने बताया कि ये देख सकते हो, तो वो उसने क्या किया, रात में वो मिड नाइट में गया शुक्र को देखने के लिए। तो अब आपको बताना है कि भाई रवि जो है उस पर मोहन क्यों हंस रहा है, तो बताओ राइट आंसर क्या हो सकता है। राइट आंसर है भाई सूर्योदय से एक से तीन घंटे पहले और सूर्यास्त के एक से तीन घंटे के बाद ही शुक्र दिखाई देता है। शुक्र को हमने क्या बोला था? शुक्र को हमने बोला था भोर का तारा और शाम का तारा, यानी कि संध्या का तारा भी बोलते हैं। तो क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये सुबह और शाम को ही दिखता है। सूर्यास्त होता है ना, आ, मतलब सूर्योदय, जब सूर्य उगता है तो उसके एक से तीन घंटे के अंदर, और सूर्यास्त के समय भी एक से तीन घंटे के अंदर आप देख सकते हो, ठीक है ना। तो ज़रूर इसलिए वो असरात। आप देखो ऐसे घुमा कर पूछ लेता है, आप कई सारे बजे तो कंफ्यूज हो जाएंगे। पहले हमारे सौर मंडल में नौ ग्रह थे, जिनमें से क्या हुआ, एक संस्था है आई ए यू, इसने क्या किया, इसने क्या किया, इसने क्या किया, एक उसका नाम हटा दिया है। किसने हटाया है? अब देखो यहाँ पर एक और जानकारी आपको मिली है भाई, हाँ, इसको तो सभी जानते हैं कि जो प्लूटो है ना, इसको एक संस्था ने मतलब इसको ग्रहों की श्रेणी से हटा दिया है, अब यह ग्रह नहीं रहा है। लेकिन इसको किसने हटाया है? तो आपको याद रखना है आई ए यू एक संस्था है, उसने हटाया है। अब एक और बात याद रखनी है कि कब हटाया है, ये भी पूछ सकता है, तो बताना है दो हज़ार छः में, ठीक है ना। तो तीन क्वेश्चन आपको नए यहाँ पर जानने को मिले होंगे, तो इनको ज़रूर याद रखें। आई ए यू एक संस्था है और मतलब कब हटाया था? दो हज़ार छः में हटाया था, है ना, जरूर याद रखें। प्रकाश वर्ष क्या है? प्रकाश वर्ष की एक तरीके से परिभाषा पूछ रहे हैं या उसके बारे में बता रहा हैं। तो प्रकाश वर्ष प्रकाश के द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है जैसे ये सूरज है, ये पृथ्वी है, ये आया है ना, वो तो ये कितनी स्पीड से आया, मतलब ये एक साल में जितनी बार पृथ्वी पर आएगा जाएगा आएगा जाएगा ना, ये होती है प्रकाश वर्ष दूरी। प्रकाश यानी प्रकाश वर्ष यानी वर्ष, तो प्रकाश वर्ष दूरी इसी को बोलते हैं। ये एक साल में इसने कितनी डिस्टेंस को डिस्टेंस को कवर किया, तो इसको बोलते हैं प्रकाश वर्ष, ठीक है। तो ये एक पार्ट आपका यहीं पर समाप्त होता है। अब सेकंड पार्ट देखें, उससे पहले कुछ जान लेना जरूरी है कि भाई हम आपकी जो स्कॉलरशिप होगी उसके लिए हम क्या कर रहे हैं और आपको फिर क्या करना है। देखो ये जो स्कॉलरशिप होगी उसके लिए हमारी तरफ से आपको डेली पाँच बजे एक वीडियो मिलता है, subject subject wise syllabus cover करवा रहे हैं। उसके बाद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की पीडीएफ भी मिलती है जिससे आप रिविजन कर सकते हो, विद आंसर मिलती है। डेली टेस्ट आपका लिया जा लिया जाएगा बाद में, अभी नहीं लेते हैं, है ना, कोई क्लेम में करना नहीं चाहता, एक तो बाद में आप फिर मतलब देखो कि अभी तो डेली टेस्ट लेते ही नहीं हो, तो जो डेली टेस्ट है वो आपको मिलेगा जब सिलेबस कवर हो जाएगा। लेकिन वीकली टेस्ट अभी जारी है, वीकली टेस्ट चल रहा है अपना, और चौबीस घंटे सपोर्ट मिलता है। आपने भी देखा होगा, आपने कभी कमेंट किया होगा तो प्रत्येक कमेंट का आपको जवाब दिया जाता है, चाहे आप कुछ भी लिखो फिर भी जवाब दिया जाता है ना। तो इसी को बोलते हैं चौबीस घंटा सपोर्ट, है ना। तो चौबीस घंटे आपको सपोर्ट दिया जाता है, कुछ भी पूछ सकते हो। तो आप अपना जो कोर्स है वो ज्वाइन कर सकते हो। ये आपको मिलेगा अपने ऐप में जिसका नाम है R B S C by Sunil KPatan. इस ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है और ये आपको मिलेगा केवल उनचास रुपये में ही। और जब आप कूपन कोड लगाओगे तो उसमें फिर ये आपको फोर्टी सिक्स रुपीज़ के आसपास ही पड़ेगा। इतनी सारी चीज़ें मिल जाएगी, तो ये ज़्यादा प्राइस भी नहीं है आपके लिए। आप देखो जैसे ही आप ऐप ओपन करोगे ना तो आपको ये स्टोर का ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पर देखो स्टोर का ऑप्शन नीचे जो होते हैं ना अपने बटन होते हैं ना मोबाइल के, वहाँ पर दिखेगा स्टोर का ऑप्शन। जैसे ही आप स्टोर के ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपको कई सारे कोर्स दिख जाएंगे। इधर ये देखो स्लाइड में ये यहाँ पर दिख जाएंगे। तो आपको जो अपनी क्लास है ना, जैसे आपकी नाइन्थ क्लास है, तो ये जो नीचे का है ना, ये नीचे वाले मोदी जी वाला जो फोटो लगा हुआ है, इस पर क्लिक करना है। आपकी क्लास लिख रही है वहाँ पर, तो वो दिख जाएगी। अब जैसे ही आपकी क्लास वाले कोर्स पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद में आपसे यहाँ पर मोबाइल नंबर आ जाएंगे आपके, और फिर नीचे ईमेल पूछेगा तो ईमेल डाल देना, कोई भी कोई दिक्कत वहाँ पर नहीं होगी। ईमेल डाल दिया आपने, उसके बाद में प्रोसीड पर क्लिक कर देना। ये प्रोसीड वाला ऑप्शन है, इस पर क्लिक करने के बाद में आपसे पेमेंट के लिए पूछेगा, तो पेमेंट पर क्लिक करना। पेमेंट पर जैसे ही क्लिक करोगे तो फिर यहाँ आ जाएगा। अब इनमें आपसे पूछेगा कि बताओ आप कहाँ से पेमेंट करना चाहते हो, फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम, आपके पास कोई कार्ड है, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड वगैरह वगैरह, उनसे भी कर सकते हो, यूपीआई से, जहाँ से भी आप करना चाहो उसके उस पर क्लिक कर देना और फिर यहाँ पर पे नाउ पर क्लिक कर देना। जैसे ही इस पर क्लिक करोगे तो फिर पे कर सकते हो और अपना जो कोर्स है उसको आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। बाकी उससे काफ़ी ज़्यादा हेल्प आपको मिलेगी और मान के चलो वहाँ पर टेस्ट वगैरह होंगे तो उनसे कितना बेनिफिट आपको होगा वो आप समझ सकते हो। अब देखो नेक्स्ट पार्ट का स्पष्ट क्वेश्चन, वायु का प्रमुख प्रदूषक कौन सी गैस है? जो वायु प्रदूषण आपने देखा होगा, सुना होगा ना कि वायु प्रदूषण बहुत ही ज़्यादा हो रहा है, तो उसकी प्रमुख गैस कौन सी है? तो उसकी प्रमुख गैस है कार्बन डाइऑक्साइड। यानी कि ये जो क्या बोलते हैं वायु प्रदूषण करने में सबसे इंपॉर्टेंट गैस कौन सी है? सी ओ टू भी। हाँ, वहाँ पर देखो दोस्तों सी ओ टू भी नाम लिख कर आ सकता है, तो कंफ्यूज मत, सॉरी सी ओ टू नहीं है, कार्बन मोनोऑक्साइड, सॉरी सॉरी क्या है, कौन सी गैस है? कार्बन मोनोऑक्साइड आपकी हो जाएगी, तो इसको ज़रूर याद रखें। आगे सेकंड क्वेश्चन है कि किस गैस की सांद्रता में वृद्धि ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार नहीं है। यानी कि आपसे नॉर्मल क्वेश्चन पूछ रहा है कि भाई जो ग्लोबल वार्मिंग आप कई बार देखता देखे होंगे ना आपने, और पढ़ा भी होगा कि ग्लोबल वार्मिंग से काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें हो रही है, तो उसके लिए जिम्मेदार इनमें से कौन सी गैस नहीं है? यानी कि तीन गैसें तो यहाँ पर ऐसी हैं जो ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार है, उनसे ग्लोबल वार्मिंग को वो बढ़ा रही है, लेकिन एक गैस ऐसी है जो नहीं है। तो बताओ इनमें से कौन सी गैस है जो नहीं है? तो राइट आंसर हो जाएगा नाइट्रोजन। यानी कि नाइट्रोजन का कोई भी ये नहीं है ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ाने में, लेकिन sulphur dioxide, carbon dioxide, methane, ये सभी ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ा रही है। तीसरा क्वेश्चन, गंगा एक्शन प्लान। देखो यार कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा। गंगा एक्शन प्लान किस वर्ष लॉन्च किया गया? तो राइट आंसर हो जाएगा अपना उन्नीस सौ पिचासी में। तो उन्नीस सौ पिचासी में गंगा एक्शन प्लान यानी कि जो अपनी गंगा नदी है उसको सफाई करने के लिए ये लॉन्च किया गया था। कौन से विकिरणों को अवशोषित करती है? जो कौन से विकिरणों को अवशोषित करती है, यानी कि ये कौन सी, कौन से विकिरणों को अवशोषित करती है? अच्छा सी ओ टू, तो सी ओ टू है, कार्बन डाइऑक्साइड है, ये कौन सी विकिरणों को अवशोषित करती हैं वो आपसे पूछ रहा है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर अपना हो जाएगा अवरक्त विक-, अवरक्त जो विकिरणें होती है उनको ये अवशोषित करती है। अगला क्वेश्चन है पांचवा, ऑटोमोबाइल के निकास में कौन सा तत्व मौजूद होता है? जो ऑटोमोबाइल होता है, ऑटोमोबाइल कई सारी कम मतलब ये होती हैं फैक्ट्रियाँ वगैरह, तो ये जब अपना कचरा वगैरह निकालती हैं तो उसमें कौन सा तत्व ये छोड़ती है, मतलब जिसकी वजह से नुकसान होता है हमें, तो वो आपको बताना है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा अपना?
राइट आंसर अपना हो जाएगा सीसा। तो ऑटोमोबाइल कंपनियां जो भी हैं या फैक्ट्रीज जो भी हैं, ये जो भी संस्थाएं हैं, कारखाने हैं, वो अपने कचरे में क्या निकालती है? सीसा निकलता है, जो कि हानिकारक है। मार्बल कैंसर की घटना किसके कारण होती है? जो मार्बल कैंसर होता है इसकी घटना किस कारण होती है? अम्लीय वर्षा के कारण। मार्बल कैंसर का मतलब है जैसे अपना ताजमहल है ना, वो संगमरमर यानी कि मार्बल का बना हुआ है, तो वो धीरे धीरे पीला पड़ रहा है, तो उसको एक तरीके से इस बीमारी को नाम दे दिया मार्बल कैंसर। तो वो किस वजह से हो रहा है? अम्लीय वर्षा की वजह से। ये क्वेश्चन पूछ रहा है। हवा में बिखरे हुए ठोस या तरल कणों को क्या कहते हैं? हवा में जो ठोस कण होते हैं, तरल कण होते हैं, इनको हम क्या नाम देते हैं? इनको बोलते हैं एरोसोल। क्या नाम देते हैं? एरोसोल नाम देते हैं। आगरा में ताजमहल को देखो वही आ गया, जिस प्रकार के प्रदूषण से सबसे अधिक प्रभावित होने की संभावना है, तो वो बताओ कौन से प्रदूषण से हैं? तो बताओ कौन सा प्रदूषण हो सकता है वो? तो राइट आंसर हो जाएगा वायु प्रदूषण। वायु प्रदूषण से इसको काफ़ी ज़्यादा हानि है। वायु प्रदूषण के प्रमुख कारणों में शामिल हैं, बताओ वायु प्रदूषण जो होता है ना, हवा का प्रदूषण, उसके कारणों में इनमें से क्या क्या शामिल हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा कोयला, पेट्रोलियम को जलाना, ये शामिल हैं, ये सभी इसमें शामिल हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए, भोपाल त्रासदी किसके कारण हुई थी? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी बड़े बड़े एग्जाम में पूछा जाता है। जो भोपाल त्रासदी हुई थी वो क्यों हुई थी, किस कारण हुई थी, ये आपको बताना है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? राइट आंसर अपना हो जाएगा जहरीली गैस के रिसाव से। वहाँ पर जहरीली गैस का रिसाव हो गया था इसीलिए। निम्नलिखित में से कौन सी सामग्री जलीय जंतुओं के लिए सबसे अधिक हानिकारक है? जो जल में जो भी जीव जंतु रहते हैं उनके लिए नुकसानदायक सामग्री है एक, उसका नाम आपको बताना है। तो राइट आंसर अपना हो जाएगा बारूद दो सॉरी भारी धातु धातु आयन। जो भी भारी धातुओं के आयन होते हैं वो उनके लिए हानिकारक होते हैं। उच्च नमक सांद्रता वाले पानी को शुद्ध किया जा सकता है, मतलब जिसमें काफ़ी ज़्यादा खारापन जो पानी होता है, खारा वाला पानी, उसको कैसे शुद्ध किया जा सकता है वो बताना है आपको। तो इसमें राइट आंसर अपना हो जाएगा रिवर्स ऑस्मोसिस के द्वारा। किसके द्वारा? रिवर्स ऑस्मोसिस के द्वारा शुद्ध किया जा सकता है। निम्नलिखित में से कौन सा एक गैर बायोडिग्रेडेबल प्रदूषक है? गैर बायोडिग्रेडेबल क्या होता है? मतलब जिसके जो छोटे छोटे जीव जंतु हैं जिसको वो एक तरीके से समाप्त नहीं कर सकते, ऐसा कौन सा इनमें से प्रदूषक है वो बताना है। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? अपना यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा डीबीटी, डीडीटी। क्या हो जाएगा दोस्तों? डीडीटी क्या है? एक गैर बायोडिग्रेडेबल प्रदूषक है। चौदहवां क्वेश्चन आपके लिए है कि निम्नलिखित में से कौन सा जल प्रदूषक का प्रमुख स्रोत है? जल प्रदूषण होता है ना, तो उनका प्रमुख स्रोत कौन सा है, सबसे ज़्यादा जल में प्रदूषण करने वाला इनमें से कौन सा है? तो राइट आंसर अपना हो जाएगा अनुपचारित सीवेज। जो अपना सीवेज जाता है ना वहाँ पर इकट्ठा हो जाता है, फिर वही इसका सबसे बड़ा कारण है।
पंद्रहवा क्वेश्चन, पानी बचाने के लिए सिंचाई की निम्नलिखित में से किस तकनीक का उपयोग किया जाना चाहिए? पानी बचाने के लिए बताओ इनमें से किस तकनीक का हमें प्रयोग किया जाना चाहिए? तो वो जाएगा ड्रिप सिंचाई, यानी कि बूंद बूंद जो सिंचाई है उसका प्रयोग हमें करना चाहिए। वाहनों से निकलने वाले धुएं में कार्बन मोनोऑक्साइड के कारण क्या होता है? मतलब वाहन जो होते हैं ना, कोई भी साधन हो गया, उसमें से वो जो धुआं निकलता है उसमें होती है कार्बन मोनोऑक्साइड, तो उसके कारण क्या होता है? उसके कारण आरबीसी की ऑक्सीजन वहन क्षमता कम हो जाती है। हमारे अंदर जो आरबीसी होता है, रेड ब्लड सेल्स, उनकी जो ऑक्सीजन की ऑक्सीजन को लाने ले जाने की जो क्षमता होती है ना, वहन करने की, वो कम हो जाती है। और जब कम हो गई ज़्यादा तो फिर भाई साहब खतरनाक हो जाएगा। अब इसके बाद है कि जो स्मोक नाम आपने सुना होगा, तो इस स्मोग का, ये जो स्मोग है एस एम ओ जी, इस स्मोग का क्या तात्पर्य है, इस स्मोग का मतलब आपको बताना है। तो राइट आंसर क्या होगा? अपना राइट आंसर हो जाएगा धुआं और कोहरा। इसमें दोनों चीज़ें शामिल होती हैं, धुआं और कोहरा को क्या बोलते हैं? स्मोग बोलते हैं। रेफ्रिजरेटिंग उपकरण जो होते हैं उनमें प्रयुक्त गैस जो ओजोन को गंभीर क्षति पहुंचाती है, यानी कि जो अपने फ्रिज वगैरह होते हैं उनमें कौन सी गैस पाई जाती है जो कि जो ओजोन परत है ना उसको नुकसान पहुंचा रही है। तो राइट आंसर हो जाएगा सी एफ सी। कौन सी गैस है? सी एफ सी गैस है जो ओजोन परत के लिए भी जिम्मेदार है, ये पाई जाती हैं ए सी, फ्रिज इनमें। अगला क्वेश्चन, अम्लीय वर्षा में प्रमुख रूप से होते हैं, बताओ जो अम्लीय वर्षा होती है तो उनमें प्रमुख रूप से कौन से तत्व पाए जाते हैं, कौन सी गैसें पाई जाती है, क्या पाया जाता है, इनमें से बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड। कौन से तत्व पाए जाते हैं? सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड पाए जाते हैं। मार्बल कैंसर किसके कारण होता है? अभी हमने बताया था ना कि जो संगमरमर होता है वो पीला पड़ रहा है, तो वो किसके कारण हो रहा है? राइट आंसर हो जाएगा एसिड वर्षा। अब देखो एसिड रेन भी इसको इंग्लिश में बोलते हैं, और अभी हमने क्या बोला था अम्ल वर्षा, तो दोनों का मतलब एक ही है। इक्कीसवां क्वेश्चन, ग्रीन हाउस प्रभाव क्या है, या इसके बारे में थोड़ा बहुत इनमें बताया गया है, तो उसी के आधार पर आपको उत्तर देना है। तो सूर्य की गर्मी को रोक लिया जाता है और बाहर नहीं दिया जाता है, इसी को बोलते हैं ग्रीन हाउस। मतलब ऐसे एक अपनी ये, ये लेयर हो गई, ये अपनी पृथ्वी हो गई, सूर्य का प्रकाश आया, फिर यहाँ एक मिनट ये आया और फिर यहाँ से ऊपर जाता है ना वापस, तो ये लेयर है ना, ये, ये इसको बाहर नहीं जाने देती। अब जब ये बाहर नहीं जाने देगी तो फिर गर्मी गर्मी हो जाएगी, इसी को बोलते हैं ग्रीन हाउस प्रभाव। आगे क्वेश्चन देखो बाईसवां, ग्रीन हाउस गैसों में शामिल है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ लिया जाता है कि बताओ ग्रीन हाउस गैसों के नाम बताइए। तो राइट आंसर अपना हो जाएगा, एक तो हो जाएगा सी ओ टू है ना, कार्बन डाइऑक्साइड। कौन सी है? कार्बन डाइऑक्साइड। एक है मीथेन, एक नाइट्रस ऑक्साइड। ये सभी क्या हैं? ये सभी ग्रीन हाउस गैसें हैं, जरूर याद रखें। तेईसवां क्वेश्चन आपके लिए, पानी को शुद्ध करने के लिए आमतौर पर इस्तेमाल आ, की जाने वाली रासायनिक विधि है। पानी को शुद्ध करने के लिए इनमें से कौन सी विधि है जिसका हम यूज़ करते हैं? तो राइट आंसर है क्लोरोनीकरण। क्लो क्लोरीनीकरण, कौन सी मतलब क्लोरीनीकरण के द्वारा हम पानी को शुद्ध करते हैं, क्लीन करते हैं। गंगा एक्शन प्लान संबंधित है, किससे संबंधित है? अभी हमने जाना था कि उन्नीस सौ पचासी में इसको लॉन्च किया गया, तो बताओ ये किससे संबंधित है? ये है गंगा में मछली पालन, नहीं नहीं ये इसके लिए थोड़ी ना है। गंगा का जो प्रदूषण है, जल प्रदूषण, उसको कम करने के लिए ये है। किसके लिए? गंगा का प्रदूषण कम करने के लिए।
अगला क्वेश्चन है वन महोत्सव है, जो वन महोत्सव है ये क्या है, ये इसमें क्या किया जाता है, मतलब ये कब मनाया जाता है वो बताना है आपको। तो राइट आंसर हो जाएगा कि इसमें जुलाई में पेड़ लगाए जाते हैं, काटे नहीं जाते हैं। तो आज के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आज का जो साइंस है आपका पूरा का पूरा साइंस यहीं पर ख़त्म हो चुका है। अब हम कल से एसएसटी यानी कि सोशल साइंस पढ़ना शुरू करेंगे। ये आपको आंसर भी इसी में मिल जाएंगे। ऐप जरूर इंस्टॉल करें। बाकी आप सभी को बेस्ट ऑफ लक, अच्छे से पढ़ते रहे। Thank you so much video को लास्ट तक देखने के लिए। किधर हो गया भाई?